दोस्तों NEW EDUCATION POLICY 2020 की वजह से ENGINEERING में इस बार क्या चेंजेस हो रहा है, कौन से यूनिवर्सिटी में रिसेंट ने अपने फर्स्ट ईयर के सिलेबस को चेंज कर दिया है, सभी चीजें मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। पर सबसे पहले आपको बता दूँ कि अगर आप ENGINEERING में एडमिशन ले रहे हो तो सबसे पहले Pradeep Giri academy, जो इंडिया और महाराष्ट्र का बहुत ही प्यारा चैनल है, उसे जाके आप सब्सक्राइब कर लो। अराउंड 1200 के आसपास ENGINEERING के लेक्चर्स वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो भाई जाके उसको सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि ENGINEERING में जो जो चेंजेस हो रहा है वहां पे उसके वीडियोस भी आ रहे हैं। तो मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूं कि आप सभी लोग अभी जैसे ही आपका एडमिशन प्रोसेस होगा, आप अपने अपने यूनिवर्सिटी में जैसे ही आप एडमिशन ले लोगे, फिर नेक्स्ट आपका टारगेट रहेगा सेमेस्टर वन का पेपर क्या है। अब सबसे बड़ा टेंशन आपके लिए ये हो गया कि इस बार का सिलेबस जो है NEW EDUCATION POLICY के अकॉर्डिंग बहुत सारे यूनिवर्सिटी चेंज कर रहे हैं, जिसमें पुणे यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट एडमिशन लेंगे उनका सिलेबस इस बार चेंज दिखाई देगा। देखो फर्स्ट ईयर ENGINEERING, अब पुणे यूनिवर्सिटी के जो भी स्टूडेंट होंगे वो 2024 pattern, अभी आपको नहीं पता कि आपका एडमिशन मुंबई में होगा कि पुणे में होगा कि बाटू में होगा कि अमरावती में होगा कि नागपुर में होगा, अभी कुछ नहीं पता है। बट अगर पुणे यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन होता है तो यहाँ पे अब नया पैटर्न आ चुका है। तीन से चार दिन पहले ये अपडेट आया और इस अपडेट के अकॉर्डिंग अब पूरा का पूरा उन्होंने सिलेबस क्या कर दिया, चेंज कर दिया। सिलेबस में कुछ चीजें उन्होंने पहले के कंपैरिजन में डेंजर कर दी, कुछ चीजें पहले के कंपैरिजन में अच्छी कर दी। सभी चीजें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, पर आप ध्यान से समझो। हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपके आज आप जिस यूनिवर्सिटी में जाने वाले हो, जैसे मैंने बहुत सारे यूनिवर्सिटी का नाम लिया, उसमें भी NEW EDUCATION POLICY के अकॉर्डिंग चेंजेस दिखाई देगा। इसलिए हमेशा मैंने बोला Pradeep Giri academy चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस चैनल पे ही बने रहो। हो सकता है कि आपने पुराने पैटर्न के हिसाब से पढ़ लिया, बहुत बार जैसे ही पैटर्न चेंज होता है ना, बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं समझ में आता और वो पुराने पैटर्न के हिसाब से पढ़ना चालू कर देते हैं, मार्क्स नहीं मिलेगा। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पुराने स्टूडेंट का बुक लेके पढ़ना चालू कर देते हैं। थोड़ा सा अब आपको सतर्क रहना है, बहुत अच्छे से अपनी चीजों को तैयार करना है। अब देखो दोस्तों, NEW EDUCATION POLICY के अकॉर्डिंग ये जो अगर मैं पुणे यूनिवर्सिटी की बात करूं तो इन्होंने सिलेबस में भी चेंजेस किया। सिलेबस में ये देखो यहाँ पे इन्होंने एक नया सिलेबस लाया फर्स्ट ईयर में, फंडामेंटल ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो मैं अलग-अलग यूनिवर्सिटी का फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस है मैं, मैं आपके उसके लिए एक स्पेशल वीडियो में बना के दे दूंगा आपको, पर उसके लिए आपको नीचे कमेंट करना होगा। अब देखो दोस्तों, प्रोग्रामिंग से ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस दोस्तों सभी को पढ़ना होगा। ये मत सोचना कि मेरा, मैं तो कॉम्स वाला, मैं तो कॉम्स में जाऊंगा नहीं, मैं तो मैक में जाने वाला हूँ, मैकेनिकल वाला हूँ, मेरे को नहीं पढ़ना। फर्स्ट ईयर में सभी के ब्रांचेस कॉमन है। तो यहाँ पे क्या करना है पता है कि यहाँ पे सभी ब्रांचेस का जो, जो सभी ब्रांचेस है सबके सिलेबस कॉमन है फर्स्ट ईयर में। तो यहाँ पे आपको सभी को फंडामेंटल ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से एक नया सिलेबस आया, तो ये आपको पढ़ना होगा। पहले यहाँ पे एसएमई करके एक सब्जेक्ट हुआ करता था, तो यहाँ पे इन्होंने एक नया चेंजेस ला दिया है। साथ में इन्होंने पैटर्न में भी कुछ चेंजेस लाए, जैसे ENGINEERING मैथमेटिक्स वन में अगर आप जाके देखोगे, अभी आपको तो नहीं पता है, पहले यहाँ पे टोटल छह लेसन हुआ करते थे, अब इन्होंने इसको पांच लेसन में कन्वर्ट कर दिया है। बट ये पांच लेसन में कैसे कन्वर्ट किया है ये भी मैं आपको बताऊंगा, उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा।
पहले पुणे यूनिवर्सिटी में इन सेम और एंड सेम ऐसे दो एग्जाम होते थे, अब इन्होंने बस एंड सेम रखा है। तो ये बस आपको ये समझ के चलना है कि NEW EDUCATION POLICY 2020 अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। सबसे यहाँ पे देखो पुणे यूनिवर्सिटी ने अपना सिलेबस भी रिलीज कर दिया है। तो आपको तैयार हो जाना है कि जो भी अगर आपके पास टाइम बच रहा है, थोड़ी बहुत चीजें स्किल के ऊपर थोड़ा सा काम करो, क्योंकि आने वाले टाइम में जब आपका प्लेसमेंट होगा, जब आप ENGINEERING में आज से चार साल के बाद निकलोगे, तो थोड़ा सा जनरेशन पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा और उस टाइम पे बहुत सारी चीजें चेंज हो जाएगी जो सिलेबस पैटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इसलिए Pradeep Giri update, Pradeep Giri academy दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, नोटिफिकेशन ऑन रखो। आपके यूनिवर्सिटी का भी कुछ अपडेट आएगा तो मैं जरूर आपको बताऊंगा। तो अगर जो स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में पुणे यूनिवर्सिटी में जाने वाले हैं उनको याद रखना है कि 2024 के पैटर्न के हिसाब से पढ़ना है। बाकी तो सब चीजें एकेडमी चैनल पे आएगा, सिलेबस क्या है, बुक क्या है, कौन सा बुक आपको लेना चाहिए, कौन से बुक से बहुत सिंपल तरीके से चीजें होती है, सभी चीजें वहां पे आपको मिलेगी। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों, और याद से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद दोस्तों।